उधारण आठ यदि टैन थीटा धन साइन थीटा बराबर M और टैन थीटा रिण साइन थीटा बराबर N हो तो सिद्ध किजिए कि M की घा दो रिण N की घा दो बराबर 4 गुणा वर्गमुल M N हल दिया है कि M बराबर 10 थीटा धन साइन थीटा उसी तरह से N का मान दियावा है 10 थीटा रिण साइन थीटा अब कहीं हम M और N का योग करते हैं जोड़ते हैं M धन N तो हमें प्राप्त होंगा धन साइन थीटा और रिण साइन थीटा तो कट जोड़ने पर 10 थीटा धन 10 थीटा बराबर 2 10 थीटा होंगा अब यहां पर घटाने पर यह धन चीन हो जाएगा तो साइन थीटा धन साइन थीटा बराबर 2 साइन थीटा में प्राप्त होंगा अब हम यह इस समीकरण M धन N बराबर 2 10 थीटा और M रिड़ N बराबर 2 साइन थीटा दोनों का गुणा करेंगे तो कोश्टक में हम लिखेंगे M धन N और M रिड़ N बराबर 2 दुनी 4 साइन थीटा गुणा 10 थीटा यह हमारा समीकरण एक है से हम एक मान लेते हैं अब हम पुना M का मान M बराबर 10 थीटा धन साइन थीटा और N बराबर 10 थीटा रिड़ साइन थीटा इसमें दोनों समीकरण को गुणा करेंगे तो गुणा करने पर हमें M गुणा N बराबर प्राप्त होंगा कोश्टक में पहले कोश्टक में 10 थीटा धन साइन थीटा और दूसरे कोश्टक में हमारे पास प्राप्त होंगा है 10 थीटा रिड़ साइन थीटा बराबर यहां पर हम सर्वस्वमीका का प्रयोक करेंगे A धन B, A रिड़ B इसका मान होता है A का वर्ग रिड़ B का वर्ग तो यह बन जाएगा 10 की खात 2 थीटा रिड़ साइन की खात 2 थीटा अब क्योंकि हम जानते हैं कि 10 थीटा का मान जो होता है तो 10 की खात 2 थीटा को हम लिख सकते हैं, 2 थीटा 2 थीटा रिड़ साइन की खात 2 थीटा को हम ऐसे लिखा बराबर हम लगुत्तम नेकालेंगे कॉस की घात 2 थीटा तो यहां बचेगा साइन की घात 2 थीटा रिण यहां आएगा साइन की घात 2 थीटा गुड़ा कॉस की घात 2 थीटा अब यहां पर हम अंश में साइन की घात 2 थीटा को उभेनिश निकाल लेते हैं तो कोश्टक में हमारे पास बचेंगा एक रिण कॉस की घात दो थीटा बटा कॉस की घात दो थीटा आगे हम अगले प्रिष्ट में देखते हैं चलिए आगे देखते हैं हमें प्राप्थ था साइन की घात दो थीटा कोश्टक में एक रिण कॉस की घात दो थीटा बटा कॉस की घात दो थीटा बराबर साइन की घात दो थीटा गुणा हम जानते हैं कि एक रिण कॉस की घात दो थीटा जो होता है वो होता है साइन की घात दो थीटा बटा कॉस की घात दो थीटा बराबर यह हमारे पास साइन की घात दो थीटा और हम जानते कि sin theta बटा cos theta 10 theta होता है और हमारे पस sin की घाथ 2 theta बटा cos की घाथ 2 theta है तो ये बन जाएगा 10 की घाथ 2 theta तो इस तरह से हम 4 गुणा mn 4 गुणा वर्गमूल mn का मान लिख सकते हैं 4 वर्गमूल हमने अभी यहाँ जो प्राप्त किया था m गुणा n का मान ग्याद किया है तो mn का मान जो है mn का मान जो है यह हमने प्राप्त किया sin की घाथ 2 theta गुणा 10 की घाथ 2 theta बराबर चार वर्गमुल साइन का वर्ग दो थीटा जो है साइन थीटा हुआ और वर्गमुल से वर्गमुल टैन की घाट दो थीटा को हम बहार निकालेंगे तो टैन थीटा निकल जाएंगा अब हमने देखा कि M की घाट दो रिड एन की घाट दो बराबर चार वर्गमुल MN का मान समान है इस तरह से हम कह सकते हैं कि 4 गुड़ा वर्गमुल MN बराबर M की घाट दो रिड एन की घाट दो हमने या समीकरण एक से हमने प्राप्त किया है या हम लिख सकते हैं कि M की घाद दो रिण N की घाद दो बराबर चार वर्गमूल M N यही हमें सिद्ध करना था यही सुधारण का हल होगा प्राप्त करना थाद